गुड मारिंग चिल्डेंड टूड़े आई टीच यू मल्टिप्लिकेशन सो लेट आस स्टार्ट चले आज हम आपको मल्टिप्लिकेशन बताएंगे जिसका हिंदी होता है गुणा और गुणा का साइन होता आपका ऐसे इसको हम इंटू के नाम से करते हैं या इंटू करते हैं यहां देखिए एक्जांपल के तौर पर है आपका 6 इंटू 5 एक्वल टू 30 तो देखिए यह कैसे हुआ है यहां देखिए जैसे एडिसन या सब्ट्रेक्शन में वन्स टेंस रहता है लिखा रहता है उपर वैसे इसमें भी लिखा रहता है तो यहां देखिए 6 आपका वन्स है इसलिए वन्स के नीचे लिखा हुआ है फिर आपका 5 भी वन्स ही है तो वन्स के नीचे ही 5 लिखा हु दिनी बार हम टेबल पढ़ते हैं तो देखिए नीचे 5 है उपर 6 है तो 5 का टेबल हम 6 बार पढ़ते हैं तो हम 5 का टेबल अगर 6 बार पढ़ेंगे तो आएगा आपका 30 तो यहां हम 30 नोट कर देंगे फिर देखिए आपका 7 into 3 equal to 21 तो फिर देखिए वैसे ही 1stance लिखा हुआ है फिर 7 आपका 1s है तो 1s के नीचे लिखा हुआ है फिर 3 भी आपका 1s है तो 1s के नीचे लिखा हुआ है और इसमें भी हम पले ही की तरह 3 का टेबल 7 बार पढ़ेंगे तो आपका आए गाड़ 21 तो फिर हम उसको 21 को यहां नोट कर देंगे आप देखिए इधर आपका है फिर 1stance फिर 1s के नीचे आपका 7 ने फिर उसके नीचे 2 है फिर इधर into का साइन है तो 2 का टेबल आप पढ़ेंगे तो 2 का टेबल जब हम पढ़ेंगे तो आएगा आपका 2, 7, 14 तो यहां हम क्या करेंगे 14 रिखेंगे फिर है आपका 1 स्टेंस फिर यहां भी देखिए 1 की नीचे 8 है फिर उसकी नीचे है आपका 5 और इधर आपका इंटू का साइन बना हुआ है फिर इसमें भी हम क्या करेंगे 5 का टेबल पढ़ेंगे 8 बार तो 5, 8 जा आप एक एक करके भी ऐसे भी पढ़ सकते हैं जैसे 5, 5, 5, 2, 10 5, 3, 15 5, 4, 20 5, 5, 25 5, 6, 30 5, 7, 35 5, 8, 40 तो देखिए 5, 8, 40 होता है इसलिए हम यहां पर 40 नोट करेंगे फिर देखिए आपका है 1, 10 फिर 1 के नीचे 9 है फिर उसके नीचे 3 है फिर इधर आपका N2 का साइन बना हुआ है तो फिर इसमें भी हम क्या करेंगे 3 का टेबल 9 बार पढ़ेंगे तो आपका होता है 3, 9 जा 27 आप अपनी सुविदा के लिए के कैसे अंगली पर भी करके उसका टेबल पढ़ सकते है तो आपका होगा आपका 3, 9 जा 27 तो यहां हम 27 नोट करेंगे अब चलिए होमवर्क में नोट करिए और आज आप 6 से लेकर के 10 तक टेबल लॉन कर लिजीगा इसको कहने के बाद क्योंकि कॉलम ऐसा मल्टिकुलिएशन सिखेंगे जिसमें टेबल आपका 6 से लेकर के 10 तक का होगा थैंक्स पर वाचिंग